नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स को डिस्कस करने वाले हैं Tangent Vector के रिगार्डिंग। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हमारा जो Mathematical Physics है उसमें एक टॉपिक है डिफरेंशिएशन ऑफ वेक्टर्स। उसमें जो बेसिक प्रॉब्लम्स है वो Tangent Vector, Unit Tangent Vector, angle between tangents, okay, velocity, acceleration, tangential component जो होता है, ओके, इन सब के रिगार्डिंग है। तो यहाँ पर हम लोग तीन क्वेश्चंस लिए हैं ताकि ये जो चीज़ें हम लोग यहाँ पर बताएँ उनको यहाँ पर हम लोग समझ सके। ठीक है, देखिए जो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग लिए हुए हैं वो क्या है। क्वेश्चन है at any point of the curve x is equal to three cos t, y is equal to three sin t, z is equal to four t, find Tangent Vector and Unit Tangent Vector. मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हमें यहाँ पर Tangent Vector अर्थात एरो टी पता करना है, एरो टी पता करना है और Unit Tangent Vector अर्थात टी कैप पता करना है। ठीक है, तो ये चीज होगा कैसे? देखिए सबसे पहले तो हमारे, हमें यहाँ पे कर्व को पता करना होगा कि कर्व क्या गिवन है। एरो आर जो है, मान लेते हैं कि कोई कर्व गिवन है जो है x I cap plus y j cap plus z k cap अपने पास गिवन है, और हमारे पास चूंकि एक्स वाई और जेड तीनों के वैल्यूज हैं तो पुट कर देंगे तो हमें यहाँ पे कर्व का जो इक्वेशन है वो मिल जाएगा, that is three cos t I cap plus three sine t j cap plus four t k cap हमें मिल जाएगा। ठीक है, मतलब है कि ये जो हमें मिला ये एक्चुअली क्या है, अपना जो कर्व गिवन है उसका इक्वेशन है। अब Tangent Vector कैसे पता करें, tangent, Tangent Vector, okay, Tangent Vector कैसे पता किया जाए? देखिए Tangent Vector को एरो टी से रिप्रेजेंट करते हैं और ये आपका इक्वल होता है किससे, d arrow r by d t से। मतलब है कि जो गिवन इक्वेशन है कर्व का उसको आपको डिफरेंशिएट करना होता है टी के रिस्पेक्ट पर, जो वेरिएबल है आपका। ठीक है, सो चलिए एरो टी को पता करते हैं। डी बाई डी टी अपने पास गिवन क्या है, three cos t I cap plus three sine t j cap plus four t k cap, कुछ ऐसा गिवन है। अभी डिफरेंशिएट करते हैं, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो मिलेगा minus three sine t I cap, फिर इसमें आएंगे तो साइन है ना, साइन टी है यहाँ पे, ठीक है, थ्री कॉस टी आ जाएगा, कॉस टी जे कैप, और इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो फोर के कैप मिलेगा। सो देखो हमें Tangent Vector मिल चुका है। Okay, this is the required Tangent Vector. अब क्या पता करना है, Unit Tangent Vector पता करना है। तो Unit Tangent Vector पता करने के लिए हमें जो है क्या करना होगा, क्योंकि टी कैप अगर निकाल रहे हैं तो टी कैप के लिए हमें चाहिए एरो टी बाई टी चाहिए, मतलब है कि एरो टी ये वाला और टी जो है अपना ये मैग्नीट्यूड है इसका। तो चलिए यहाँ पर जो है थिंग्स को करते हैं। Minus three sine t I cap plus three cos t J cap plus four k cap. Okay, और यहाँ पर बाई में हमें लेना होगा अंडर रूट में क्या होगा, इसका स्क्वायर है ना, माइनस थ्री साइन टी का स्क्वायर लेंगे तो नाइन साइन स्क्वायर टी हो जाएगा, फिर इसका स्क्वायर लेंगे तो यहाँ हो जाएगा नाइन कॉस स्क्वायर टी, और फिर यहाँ पर फोर का स्क्वायर लेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। ओके, आ, क्या होना चाहिए यहाँ पर, minus three sine t I cap plus three cos t J cap plus four k cap हो रहा है, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पर देखिएगा मेरे प्यारे व्यूअर्स, अंडर रूट में क्या आ जाएगा, नाइन और नाइन को कॉमन ले ले तो यहाँ पे sine square t plus cos square t और इधर सिक्सटीन है, ठीक है। साइन स्क्वायर टी और cos square t value one हो जाएगा, है ना, क्योंकि sine square theta plus cos square theta का वैल्यू वन होता है, ये तो हम जानते ही हैं। Minus three sine t I cap plus three cos t J cap plus four k cap by under root में यहाँ पर हो जाएगा आपके पास नाइन प्लस सिक्सटीन, और नाइन प्लस सिक्सटीन क्या होता है, under root twenty five, twenty, under root twenty five होगा, तो रूट ट्वेंटी फाइव का वैल्यू क्या होता है फाइव, तो, अ, minus three sine t I cap plus three cos t J cap plus four k cap, यहाँ पर नीचे में डायरेक्ट हम लोग फाइव ले ले रहे हैं, ठीक है, क्योंकि under root nine plus sixteen है, ये क्या होगा अंडर रूट ट्वेंटी फाइव, और ये आपका फाइव से इक्वल होगा, इसलिए हम लोग डायरेक्ट ले लिए। तो देखिए Tangent Vector जो हमें मिला था वो कुछ इस प्रकार का था, ये Tangent Vector है, और जो हमें टेंजेंट, अ, Unit Tangent Vector जो मिला वो ये है, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो वैल्यू मिला वो टी कैप का वैल्यू था, ठीक है, ये टी कैप का वैल्यू है। अब चलिए अपना जो दूसरा क्वेश्चन है उसके तरफ चलते हैं। क्या है, find the angle between the tangents to the curve. Okay, अपने पास कर्व गिवन है, है ना, हमें क्या करना है, इस कर्व पर t is equal to positive negative one पर दो टेंजेंट्स पता करना है और उनके बीच एंगल निकालना होगा। देखिए सबसे पहले क्या करते हैं ना, हमारे पास एरो आर गिवन है, पहले इसे यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है, t square I cap plus two t J cap minus t पर क्यूब के कैप ले लेते हैं पहले, ठीक है, और फिर Tangent Vector पता कर लेते हैं। Tangent Vector जो है एरो टी, ये आपका इक्वल होता है d arrow r by d t से, मतलब है कि जो डी बाई डी टी है ये आपका इससे इक्वल हो जाएगा t square I cap plus two t J cap minus t cube k cap, कुछ ऐसा, ठीक है, सही लिखे है ना, बिल्कुल। डिफ्रेंशिएट करें तो हमें यहाँ पर Tangent Vector मिल जाएगा, तो यहाँ Tangent Vector मिलेगा two t I cap plus two J cap minus three t square k cap, कुछ इस प्रकार से हमें मिलेगा। ओके, अब देखो हमारे पास ये जो स्मॉल टी है ना, स्मॉल टी, ठीक है, हमारे पास गिवन है, ये गिवन है कि जो स्मॉल टी है ये आपका पॉजिटिव नेगेटिव वन से इक्वल है, मतलब है कि नेगेटिव वन और पॉजिटिव वन दोनों है हमारे पास। सो, जो Tangent Vector हम लोग निकाले हैं एरो टी, ओके, ये एरो टी का वैल्यू हम लोग चलिए t is equal to positive one पर पहले निकालते हैं। तो t is equal to positive one पर जब हम लोग Tangent Vector पता करेंगे, ओके, मतलब है कि ये जो इक्वेशन है इसमें t की जगह पर जो वैल्यू है वो वन रख देंगे, ठीक है। तो two i cap plus two j cap minus t का स्क्वायर लेंगे तो वन ही आएगा, है ना, टी का स्क्वायर है ना, क्योंकि वन का स्क्वायर लेंगे तो हमें वन ही मिलेगा, तो थ्री के कैप हो जाएगा। तो जो Tangent Vector मिल रहा है at t is equal to one वो इतना मिल रहा है। और दूसरा जो Tangent Vector हमें पता करना है वो t is equal to minus one पर पता करना है। तो t is equal to minus one मतलब ये जो Tangent Vector का वेरिएबल्स था इसमें t के जगह पर माइनस वन हमें रखना है। तो यहाँ माइनस वन रख देंगे तो टू आई कैप हो जाएगा प्लस टू जे कैप हो जाएगा और यहाँ पे थ्री के कैप आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टी स्क्वायर है, माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है वन, ओके, ठीक है। मैं क्या कह रहा था, हमें जो है ये जो दो टेंजेंट्स मिले हैं at t is equal to one और t is equal to minus one, दोनों के बीच एंगल पता करना है। एंगल कैसे पता करेंगे? एंगल पता करने के लिए हमें दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेना होगा। चलिए यहाँ पर दोनों के बीच का डॉट, दोनों के बीच जो है डॉट प्रोडक्ट लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा माइनस, एक मिनट, पहले वाले में केवल टू है ना, हाँ, two i cap plus two j cap minus three k cap dot minus two i cap plus two j cap minus three k cap, okay. और इक्वल टू में क्या होता है, देखिए बेसिकली डॉट प्रोडक्ट का फॉर्मूला हम लोग यहाँ पर लगा रहे हैं। क्या होता है, arrow A dot arrow B जो है आपका इक्वल होता है ए बी कॉस थीटा से, वही फॉर्मूला हम लोग यहाँ पे लगा रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इक्वल टू में इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड पुट करेंगे। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, फो, फोर, फोर और नाइन है ना, मतलब है कि एट और नाइन अंडर रूट सेवनटीन आएगा ना। एक मिनट, एक मिनट यहाँ पे आ, निकालते ही हैं। यहाँ पे देखिएगा टू का स्क्वायर होता है फोर, फिर टू का स्क्वायर होता है फोर, और यहाँ पर नाइन लेना होगा प्लस में, फिर इसी के साथ आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर प्लस टू का स्क्वायर फोर प्लस नाइन, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा। अब देखिएगा दोनों का थोड़ा सा डॉट प्रोडक्ट ले ले तो कितना होगा, टू और टू क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, नेगेटिव में है ना, यहाँ पर भी टू और टू फोर हो जाएगा, थ्री थ्री नाइन होगा और नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, यहाँ नाइन ले लेते हैं। फिर यहाँ देखिए कितना होगा, फोर फोर एट और नाइन क्या होगा, सेवनटीन हो जाएगा ना, हाँ सेवनटीन होगा, अंडर रूट सेवनटीन, ठीक है, अंडर रूट सेवनटीन, इसका भी अंडर रूट सेवनटीन और यहाँ पे कॉस थीटा आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा फोर फोर तो कैंसिल हो गया, so nine is equal to seventeen cos theta हो जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ से हमें कॉस थीटा का एक वैल्यू मिलेगा नाइन बाई सेवनटीन और यहाँ से एंगल मिल जाएगा theta is equal to cos inverse nine by seventeen. So ये this is the required angle between the these two okay tangents, ठीक है। इस प्रकार से जो है हम लोग, अ, किसी भी गिवन कर्व का टेंजेंट्स पता करके एंगल जो है दोनों टेंजेंट्स के बीच वो निकाल सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग कहाँ पर, हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है उसके तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या गिवन है, a particle moves along the curve x is equal to two t square, y is equal to t square minus four t and z is equal to three t minus five, where t is time. Okay, find the components of its velocity and acceleration at time t is equal to 1 in the direction of this vector. ठीक है, देखिए हमारे पास सबसे पहले तो, अ, x y z given है, तो ऑब्वियसली तीनों को मिला करके हम लोग यहाँ पे कर्व का, अ, जो अपना इक्वेशन बनता है वो पता कर सकते हैं। Two t square i cap plus t square minus four t j cap plus three t minus five k cap, कुछ इस प्रकार से जो है पता कर लेते हैं। अब देखो हमें जो है, अ, कंपोनेंट ऑफ इट्स वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पता करना है, ठीक है। मतलब है कि हमें d arrow r by d t पता करना है। जब हम लोग इसे टाइम के रिस्पेक्ट पर डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें जो है वेलोसिटी मिलेगा। तो चलिए इसे डिफरेंशिएट करते हैं। यहाँ डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा फोर टी आई कैप प्लस यहाँ हो जाएगा two t minus four j cap और यहाँ पे हो जाएगा आपका थ्री, अगर डिफरेंशिएट करते हैं तो थ्री हो जाएगा, थ्री के कैप। अब ये जो हमें मिल रहा है ये आपका कंपोनेंट है वेलोसिटी का, ठीक है, ओके। और वेलोसिटी का कंपोनेंट हमें कब पता करना है, at time t is equal to one. So हमें जो यहाँ पता करना है d arrow r by d t, वो पता करना है t is equal to one पर। मतलब है कि टी के वैल्यू को वन रख देना है, तो फोर आई कैप, अ, यहाँ पर पुट कर देंगे तो कितना हो जाएगा, two minus four j cap plus three k cap is equal to four i cap minus two j cap plus three k cap. ये आपका जो है वेलोसिटी हो जाएगा at t is equal to one पर, मतलब time t is equal to one पर। ओके, अब ये जो वेलोसिटी हमें पता करना है वो इस डायरेक्शन में पता करना है ना। Find the component of its velocity and acceleration at time t is equal to one in the direction of इतना। सो, हमें करना क्या होगा, इसे जो है इसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई करना होगा। सो, यहाँ पे देखिएगा, देयरफॉर जो रिक्वायर्ड वेलोसिटी चाहिए हमें इस डायरेक्शन में वो आपका इक्वल होगा four i cap minus two j cap plus three k cap dot इसका यूनिट वेक्टर चाहिए, तो इसे कुछ ऐसे लिखेंगे i cap minus three j cap plus two k cap by under root One plus nine plus four मतलब कितना हो जाएगा, नाइन और फोर थर्टीन और ये वन फोर्टीन हो जाएगा ना। और यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा फोर, माइनस माइनस प्लस और थ्री टू जो सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी होगा six by under root fourteen हो जाएगा। सो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हमें कितना मिल रहा है, यहाँ पे हमें मिल रहा है सिक्सटीन और अंडर रूट फोर्टीन मिल रहा है, ठीक है। आगे का काम हम लोग यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर देखिएगा हमें क्या मिल रहा है, required velocity sixteen by under root fourteen into under root fourteen by under root fourteen, है ना। रेशनलाइज कर देंगे तो यहाँ हो जाएगा sixteen under root fourteen by यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर्टीन। तो टू एट जो सिक्सटीन और टू सेवन जो फोर्टीन होता है, सो यहाँ हमें मिलेगा eight under root fourteen by seven. कुछ इस प्रकार का आपको वेलोसिटी मिलेगा। अब हमें एक्सेलरेशन चाहिए, तो एक्सेलरेशन के लिए क्या करेंगे, ये जो हम लोग निकाले थे, ठीक है, इसे एक और बार डिफरेंशिएट कर देंगे। सो यहाँ एक और बार करेंगे तो हमें मिलेगा d square arrow r by d t, d square arrow r by d t square हमें मिलेगा, ओके। और ये आपका किससे इक्वल होता है, इसे डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा फोर आई कैप प्लस, फिर इसे डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा टू जे कैप, और फिर के कैप में तो कुछ है नहीं, है ना, टी टी वेरिएबल है नहीं। सो यहाँ पर हमें जो एक्सेलरेशन मिल रहा है वो कुछ ऐसा मिल रहा है। अब ये एक्सेलरेशन कब चाहिए हमें, at time t is equal to one पर। So d square arrow r by d t square जो हमें पता करना है वो t is equal to one पर पता करना है। अब चूंकि यहाँ पे कोई वेरिएबल टी है नहीं तो चलिए इसे एज यूजुअल ले लेते हैं हम लोग कुछ इस प्रकार से। अब जो एक्सेलरेशन पता करना है वो गिवन वेक्टर के डायरेक्शन में पता करना है, तो इसे भी क्या करना होगा, इसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई करना होगा, ओके। सो इसका यूनिट वेक्टर कुछ इस प्रकार से आता है, तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं therefore four i cap plus two j cap dot, यहाँ पर है आपका i cap minus three j cap plus two k cap by under root nine four thirteen और ये वन फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो यहाँ मिलेगा फोर और जे कैप के साथ लाएंगे तो नेगेटिव और six by under root fourteen हो रहा है, ओके। और इसको रेशनलाइज भी कर देते हैं यहीं पर, चलिए is equal to minus two under root fourteen और नीचे भी फोर्टीन आ जाएगा तो टू सेवन जब फोर्टीन होगा। सो जो हमें रिक्वायर्ड एक्सेलरेशन मिल रहा है in the direction of given vector वो है under root minus under root fourteen by seven. तो देखिए आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस किए Tangent Vector के रिगार्डिंग।